Hello everyone of class 10th. It's a question number 4 of exercise 12.3. इसमें देखिए एक सर्कल दिया हुआ है जिसकी रेडियस है 6 सेंटीमीटर और एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है ओ ए बी, इसकी साइड है 12 सेंटीमीटर। हमें एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकालना है। शेडेड रीजन जो है पूरा का पूरा जो ये फिगर बना हुआ है ये पूरा शेडेड किया हुआ है, आप देख रहे होंगे, ये पूरा एरिया हमको निकालना है। तो साइड ऑफ इक्विलेटरल ट्राइंगल कितनी है? 12 सेंटीमीटर, मैंने पहले बताया। रेडियस ऑफ सर्कल दे रखा है 6 सेंटीमीटर। अब आप जानते हो कि इक्विलेटरल ट्राइंगल का प्रत्येक एंगल 60 डिग्री होता है, तो ये एंगल 60 डिग्री होगा, angle of equilateral triangle 60 degree. अब ये इस सर्कल के लिए माइनर सेक्टर भी है, सी ओ डी, ये देखिए माइनर सेक्टर, ठीक है। अब इसके अलावा जो मेजर सेक्टर बचा इसका एंगल कितना होगा? Angle of major sector, total complete angle कितना होता है? 360 माइनस 60, तो ये कितना आ गया? 300 डिग्री। अब हमको एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकालना है, तो क्या होगा, ये जो मेजर सेक्टर है दिख रहा होगा आपको, इस सेक्टर को, ये जो है ना सी ओ डी वाला, ये वाला, इसको छोड़ के इसके अलावा जो है ये, इसमें अगर हम इस इक्विलेटरल ट्राइंगल का एरिया जोड़ दें तो टोटल एरिया निकल आएगा। तो वही हमने किया है, area of shaded region, area of major sector plus area of triangle A O B. तो मेजर सेक्टर, सेक्टर का एरिया तो वही होता है, theta upon 360 pi r square plus area of equilateral triangle क्या होता है, root three by four side square. तो थीटा की value 300 degree upon 360 pi twenty two upon seven r square six into six plus root three by two r square. इसको हमने कैलकुलेट किया, ये हमारा आंसर बड़ा सिंपल है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 5 आप देखें, इसमें एक स्क्वायर दिया हुआ है ए बी सी डी, इसकी साइड 4 सेंटीमीटर है, इसके चारों कोनों पर एक एक सेंटीमीटर रेडियस का एक क्वाड्रेंट काटा हुआ है। क्वाड्रेंट हिंदी में बोलते हैं चतुर्थांश, सर्कल का चौथाई भाग, और सेंटर पे एक 2 सेंटीमीटर डायमीटर का, अब डायमीटर 2 सेंटीमीटर होगा तो रेडियस कितनी होगी, 1 सेंटीमीटर, उसका एक और सर्कल कट किया हुआ है, जो रिमेनिंग पोर्शन है उसका एरिया हमको निकालना है। तो साइड ऑफ स्क्वायर दी हुई है कितनी, 4 centimetre, radius of each quadrant मैंने बोला चार के चार क्वाड्रेंट का जो रेडियस है 1 centimetre, radius of circle cut from it ये कितना है 1 सेंटीमीटर, क्योंकि डायमीटर 2 है तो रेडियस 1 होगी, ऑब्वियस है। अब देखिए एरिया ऑफ रिमेनिंग पोर्शन, बचे हुए भाग का क्षेत्रफल क्या होगा, पूरे एरिया ऑफ स्क्वायर में से एरिया ऑफ 4 क्वाड्रेंट घटा दें और एरिया ऑफ ये सर्कल घटा दें तो बच जाएगा area of 4 quadrant minus area of circle. Area of square क्या होता है, साइड स्क्वायर, ध्यान से देखिएगा, फोर क्वाड्रेंट है तो फोर इंटू एक क्वाड्रेंट का क्या होगा, one upon four pi r square, four से फोर कट गया, पाई आर स्क्वायर बचा, माइनस एरिया ऑफ सर्कल क्या होगा, पाई आर स्क्वायर। अब चूंकि इनकी रेडियस बराबर है ना, इसकी भी वन है इसकी भी वन है, तो हमने स्मॉल आर ले लिया दोनों को। पाई आर स्क्वायर में पाई आर स्क्वायर ऐड होगा, क्या होगा, टू पाई आर स्क्वायर। इसकी साइड कितनी थी, four, square of four is sixteen, minus इसमें सारी वैल्यूज रखी, कैलकुलेट किया, ये आंसर आ गया आपका nine complete five five one seven centimetre square. अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें एक सर्कुलर शेप्ड टेबल क्लॉथ दिया हुआ है, उसमें तीन डिजाइन बने हुए हैं, बीच में उसमें क्या कर दिया है, एक इक्विलेटरल ट्राइंगल कट कर दिया है, ए बी सी एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है, और इस टेबल क्लॉथ की जो रेडियस है वो थर्टी टू सेंटीमीटर है। अब आप देखिए अगर हम इक्विलेटरल ट्राइंगल कट करेंगे तो इसमें तीन सेगमेंट बन रहे हैं, इक्वल एरिया के बनेंगे। इन तीनों का एरिया क्या होगा, इक्वल, क्योंकि इक्विलेटरल ट्राइंगल कट कर रखा है ना, तो इन तीनों सेगमेंट्स का एरिया इक्वल होगा। तो एरिया ऑफ डिजाइन करा है, ये डिजाइन बना हुआ है इसमें, इसमें डिजाइन है, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये तीनों जो है क्या है, डिजाइन है इसमें। तो डिजाइन का क्षेत्रफल निकालना है हमको, एरिया निकालना है, तो कैसे बनेगा, area of design is equal to होगा three into area of segment, क्योंकि तीनों सेगमेंट बराबर होंगे, ठीक है। अब हमको <clears throat> रेडियस तो पता है, एंगल ऑफ सेगमेंट निकालना है। देखिए टोटल कंप्लीट एंगल कितना होता है सेंटर में बना हुआ three sixty, radius of circle दी हुई है thirty two centimetre, A B C is an equilateral triangle, so there are three segments of equal area in the design. Design में तीन सेगमेंट बनेंगे इक्वल एरिया के। एंगल ऑफ ईच सेगमेंट कितना होगा, three sixty upon three, complete angle three sixty होता है, अपॉन थ्री तीन है ना ये, तो वन ट्वेंटी हो गया। एरिया ऑफ शेडेड रीजन क्या होगा, एरिया ऑफ थ्री सेगमेंट्स, ठीक है, three into area of segment का फॉर्मूला लगाओ, क्या होता है, R square pi theta upon three sixty minus sine theta by two into cos theta by two होता है। Three into r square, r की value thirty two, pi twenty two upon seven, theta one twenty, sine theta by two, theta की value one twenty by two, cos one twenty by two. तो ये आर स्क्वायर इसको कैलकुलेट किया, वन जीरो टू फोर आया, इसकी वैल्यू रखी, वन ट्वेंटी से थ्री सिक्सटी कैंसिल हुआ, थ्री आया, साइन सिक्सटी कॉस सिक्सटी आ गया, इनकी वैल्यू रखी और इसको कैलकुलेट कर दिया। कैलकुलेट करने के बाद फाइनल आंसर हमारा ये रहा twenty two thousand five hundred twenty eight by seven minus seven hundred sixty eight root three centimetre square. I hope आपकी समझ में आएगा। नीट एंड क्लीन डायग्राम बना करके बढ़िया तरीके से इसको बनाएं।